Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं इडली, वो भी कलरफुल और बिना किसी आर्टिफिशियल कलर के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक बाउल में मैंने सूजी ली है, एक कटोरी सूजी, और उसमें ऐड की है एक कटोरी दही। इसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है। अच्छे से मिक्स करके नमक, काली मिर्च ऐड कर लेंगे और 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट रेस्ट करने के बाद अब इसमें इनो ऐड करेंगे। मैंने एक सैशे ऐड किया है इनो का, उसमें आप कोई भी फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं। मैंने ग्रीन कलर का किया था। अब इनो ऐड करने के बाद हम इसको 10 मिनट से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। इससे हमारी सूजी जो है फूल जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। हम अपनी इडली को दो कलर में बनाने जा रहे हैं, तो इसके लिए हम अपने मिक्सचर को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। रेड कलर के लिए मैंने बीटरूट का यूज़ किया है, उसको ग्राइंड कर लिया है और ऐड कर लिया है। सेकंड मैंने ग्रीन कलर की इडली बनाई है, तो उसके लिए मैंने मटर लिए हैं, उसमें ऐड किया थोड़ा सा धनिया, पुदीना, एक से दो कलियाँ लहसुन की और थोड़ा सा पानी के साथ उसको ग्राइंड कर लिया है। अब हमने जो हाफ मिक्सचर रखा था इडली का, अब उसमें उसको ऐड कर लेंगे, जिससे जो है हमारी इडली का कलर ग्रीन हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने कोई आर्टिफिशियल कलर जो है यूज़ नहीं किया, मैंने जस्ट बीटरूट और पीस जो है उसको ही यूज़ किया है। इसी तरह अगर आप ऑरेंज कलर की इडली बनाना चाहते हैं तो आप कैरेट यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि ऑरेंज कलर आ जाएगा हमारी इडली में। अगर आप कोई कलर ऐड नहीं करना चाहते, नॉर्मल ही रखना चाहते हैं, तो इन सब मटेरियल को ऐड ना कीजिएगा। जो हमने पहले ही मटेरियल रेडी किया था बस वैसे ही यूज़ होगा। सांचा लेके हम उसमें इसको ऐड कर देंगे। यस, सांचे में सबसे पहले जो है हम उसमें ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस करेंगे, जिससे जो है हमारी इडली बाहर ईजिली निकल आएगी, चिपकेगी नहीं। मटेरियल को सांचे में डालते टाइम अब इस बात का ध्यान रखिएगा, मटेरियल जो है ज़्यादा ओवरलोड ना हो। मैंने एक से डेढ़ स्पून ही ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया है। इससे क्या है, क्योंकि हम जब इडली बनेगी सांचे से थोड़ी थोड़ी फूलेगी, बाहर निकलने लग जाती है। ये जो है हमारा सांचा इससे गंदा नहीं होगा ज़्यादा, उतने ही पीस में रहेगी। मैंने इसको माइक्रोवेव में रख दिया है। चार से पाँच मिनट में जो है रेडी हो जाएगी। अब आप इसको चाहे मसाला इडली की तरह यूज़ करिए या इसको सॉस के साथ भी खा सकते हैं। मैंने यहाँ पे प्याज टमाटर की चटनी बनाई है। आप भी ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कैसी लगी।